हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपका अपने यूट्यूब चैनल में एक बार से फिर से स्वागत है। देखिए, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना मैथमेटिकल ऑपरेशंस के जो आपकी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं और आने की जो संभावना है उन क्वेश्चनों को हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। जैसे कि हमारे लास्ट ईयर कुछ एग्जाम के अंदर मैथमेटिकल ऑपरेशन से आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ों को हम डिस्कशन करेंगे। जैसे कि हमारा मैथमेटिकल ऑपरेशन के अंदर बॉडमास रूल आप मतलब लागू होता है, तो बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग ही आपको मैथमेटिकल क्वेश्चंस को जो है आपको करना होता है। ठीक है, जैसे कि हम बात करें बोडमास रूल होता क्या है, सबसे पहले उसके बारे में समझेंगे। देखिए, बोडमास की बोडमास की बात करें, बोडमास, ठीक है, ठीक है, बोडमास एक आपका ये वर्ड होता है और इस वर्ड के अकॉर्डिंग आपको जो है अपने मैथमेटिकल ऑपरेशन के क्वेश्चंस करने होते हैं। जैसे कि हम बी फोर क्या होता है, बी फोर होता है ब्रैकेट। इसमें आपके तीन ब्रैकेट होते हैं, एक ये वाला, एक ये ब्रैकेट यूज होता है और आपका एक ये वाला ब्रैकेट होता है और then एक ये वाला ब्रैकेट होता है। तीन ब्रैकेट आपके यूज होते हैं। और ओ फोर होता है ऑफ। ऑफ का मीन्स होता है मतलब को या मल्टीप्लाई का। ऑफ का मीन्स होता है आपका मल्टीप्लाई की तरफ आप उसको जाएंगे। और then D four होता है डिवाइड। डी फोर क्या होता है आपका डिवाइड होता है। डी फोर होता है डिवाइड और एम फोर होता है आपका मल्टीप्लाई। एम फोर होता है मल्टीप्लाई और ए फोर होता है आपका ऐड। ठीक है, ऐड करेंगे और उसके बाद आपका क्या होता है, ये होता है माइनस। ठीक है, तो आपको रूल ये बोडमास रूल ये कहता है कि आपको सबसे पहले जो है मल्टीप्लाई की तरफ आपको ट्राई करना है, है ना, पहले सबसे पहले आपको मल्टीप्लाई की तरफ ट्राई करना है, then उसके बाद आपका जाएंगे सबसे पहले मल्टी सॉरी डिवाइड और फिर आपको मल्टीप्लाई और then उसके बाद आप प्लस और फिर करेंगे अपना माइनस। ठीक है, तो आपको सबसे पहले डिवाइड करना है, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई, फिर आप प्लस करेंगे और फिर आप माइनस करेंगे। तो इन चीज़ों की तरफ आप आगे बढ़ेंगे, बॉडमास रूल ये कहता है। ठीक है, तो इसी पे आधारित आपके सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं जो आप क्वेश्चन हम डिस्कशन करेंगे। चलिए अपनी जो है सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आपको फर्स्ट ये दिया गया है, एक किसी विशेष कोड भाषा में प्लस गुना को प्रस्तुत करता है और माइनस प्लस को प्रस्तुत करता है। कुछ इस तरीके की लैंग्वेज आपको एग्जाम के अंदर मिलती है भाई। ठीक है, जैसे कि हम बात करें कि प्लस जो है माइनस को प्रस्तुत करता है, माइनस आपका प्लस को प्रस्तुत करता है और गुना आपका डिवाइड को प्रस्तुत करता है और डिवाइड आपको माइनस को प्रस्तुत करता है। तो निम्नलिखित प्रश्न का उत्तर ज्ञात करें। देखिए, आपको एक इक्वेशन दिया गया है, अब इसको आपको क्या करना है, जहां पे आपको बताया गया है कि आपको जिस तरीके से बोला कि प्लस किसको करता है आपका मल्टीप्लाई को और माइनस आपको प्लस करता है और गुना आपको क्या करता है डिवाइड करता है। इसी प्रकार आप डिवाइड माइनस को प्रस्तुत करता है। तो आप देखिए यहाँ पे डिवाइड है, वहां पे आप क्या लेंगे माइनस, तो यहाँ पे रख देंगे अपना माइनस। ठीक है, आप देन उसके बाद देखिए मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किसको करता है, डिवाइड करता है, मल्टीप्लाई किसको प्रस्तुत करता है आपका, डिवाइड को करता है, तो यहाँ पे आ जाएगा डिवाइड और यहाँ होगा फोर, ठीक है। उसी प्रकार आपका माइनस, अब माइनस देखिए माइनस किसको प्रस्तुत करता है, माइनस करता है आपका प्लस का, प्लस को, तो यहाँ पर रखेंगे प्लस और देन प्लस आपको प्रस्तुत किसको करता है, प्लस करता है भाई आपको, देखिए प्लस करता है मल्टीप्लाई को, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका प्लस की जगह, ठीक है, प्लस यहाँ पे प्लस होगा और यहाँ पे टू आ जाएगा, देन उसके बाद आएगा वन, ठीक है। तो अब इस इक्वेशन को आपको सिर्फ सॉल्यूशन करना है, क्या करना है, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालना है। देखिए सबसे पहले आपको सॉल्यूशन करना होगा, जो डिवाइड वाला पोर्शन है उसको सॉल्यूशन करना है। यहाँ पे सिक्सटीन लिखेंगे माइनस, जब एट को डिवाइड करेंगे फोर से तो टू आएगा डियर, देन प्लस टू, और अब आप मल्टीप्लाई की तरफ जाएंगे तो टू वन जा टू, ठीक है, यहाँ पे इसके बाद देखो सोलह minus two plus two one जा टू, यहाँ पे आया। अब देखो ये माइनस है, ये माइनस, ये माइनस है और ये प्लस है, तो आप क्या करेंगे, ये दोनों आपके कैंसिल हो जाएंगे, तो आपकी जो वैल्यू आएगी बचेगी आपकी सिक्सटीन, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका सिक्सटीन, इसका आंसर सही होगा, ऑप्शन जो है सी इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो मैथमेटिकल ऑपरेशन में ये बहुत आपसे क्वेश्चन पूछे गए, जैसे कि लास्ट दो हज़ार उन्नीस के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट के अंदर, तो एक या दो क्वेश्चन आपके पूछने के चांसेस है, ठीक है। और सभी शिफ्ट में कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलेगा इस एग्जाम से, इस तरह के क्वेश्चन से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का देखिए आंसर दीजिए। अब इसमें भी कुछ इस तरीके के आपको लॉजिक दिया गया है, जैसे कि उसने बोला, अब ये देखिए आपको फर्स्ट शिफ्ट में भी दिया गया था इसी तरीके का, और सेकंड शिफ्ट में भी दिया गया है सेम डेट, ठीक है। तो जो आपका अब जो भी शिफ्ट होगी उस शिफ्ट में भी आपको जो है मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन मिलेगा, और इसको बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बस आपको क्वेश्चन को पढ़ना है और इजी वे में आप आंसर दे सकते हैं। जैसे कि उसने बोला है कि प्लस किसको डिनोट करता है आपका, मल्टीप्लाई को, और माइनस किसको करता है, प्लस को करता है, और मल्टीप्लाई किसको तो डिवाइड करता है, और डिवाइड किसको करता है, माइनस करता है। सबसे पहले बस इन पे फोकस करना है और आपको जो डाटा है उसको आपको उठाना है। देन उसके बाद आपको इक्वेशन दी गई है। अब देखिए जो प्लस है, प्लस किसको प्रस्तुत करता है, देखिए यहाँ पे फोर है, प्लस किसको करता है, मल्टीप्लाई को, ठीक है, टू लिख देंगे ऐसे ही। देन अब माइनस देखिए, माइनस किसको करता है, प्लस को करता है, तो प्लस करेंगे नाइन। देन उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर नाइन के बाद आइए आप थ्री, थ्री नाइन और थ्री के बीच में देखिए मल्टीप्लाई है, और मल्टीप्लाई किसको प्रस्तुत करता है, डिवाइड को, तो यहाँ पे आ गया थ्री। देन उसके बाद देखो अब डिवाइड किसको प्रस्तुत करता है, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड है, डिवाइड करता है माइनस को, तो यहाँ पे करेंगे माइनस। और बोर्ड मास रूल ये कहता है कि सबसे पहले आप जो है डिवाइड करेंगे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे और देन प्लस करेंगे, फिर आप जो है माइनस करेंगे। ये आपने बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग हम चलते हैं। उसके बाद देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन के अंदर सबसे पहले आप डिवाइड करेंगे। तो आप देखिए सबसे पहले डिवाइड करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे इसको ऐसे लिखना है, ठीक है, अभी प्लस इसको करो कि नाइन को जब हम थ्री से डिवाइड करेंगे कितना आएगा थ्री, then minus आपका सिक्स। अब देखिए अब आपको सेकंड पे जाना है मल्टीप्लाई की तरफ, अब यहाँ पे करेंगे मल्टीप्लाई तो चार दूनी आठ और प्लस तीन माइनस के सिक्स। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले करेंगे आप ऐड, आठ और तीन ग्यारह, क्योंकि आपको सबसे पहले करना है प्लस, बोर्ड मास रूल यही कहता है, ठीक है, तो आपको प्लस करना है तो आठ और तीन ग्यारह और माइनस के सिक्स तो कितना बचा पांच, तो आंसर आएगा आपका फाइव। तो इसमें देखिए आपका फाइव आंसर क्या है, ऑप्शन जो है ए आपका फाइव आंसर होगा। तो इस तरीके मैथमेटिकल ऑपरेशन के अंदर क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है डियर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको फिर उस तरीके से दिया गया है। अब इसमें निकालेंगे, देखिए प्लस को वो मल्टीप्लाई देता है और माइनस को प्लस करता है और मल्टीप्लाई को वो डिवाइड करता है और डिवाइड को वो माइनस करता है, ठीक है। तो प्रश्न निम्नलिखित का उत्तर देना है। अब आप देखिएगा इसमें यदि हम बात करें, इसमें देखो ये क्या है, एट है आपका, फोर है, टू है, नाइन है और थ्री है। अब यहाँ पे लिखे आठ, एट है, फिर आपको पता है कि आपको ये जो, ये जो है ये किसको प्रस्तुत करता है, डिवाइड करता है माइनस को, यहाँ पे माइनस लिखेंगे, then आप फोर लिखेंगे और मल्टीप्लाई देखो मल्टीप्लाई किसको प्रस्तुत करता है, मल्टीप्लाई करता है डिवाइड को, तो यहाँ पे लिखेंगे डिवाइड टू। Then उसके बाद देखिए माइनस, यहाँ पे आया माइनस, अब माइनस को देखो माइनस किसको प्रस्तुत करता है, माइनस करता है भाई आपका प्लस को, यहाँ पे प्लस आएगा और उसके बाद आएगा आपका नाइन, ठीक है। और then plus आप देखेंगे प्लस किसको रिप्रेजेंट करता है, प्लस करता है मल्टीप्लाई को, तो यहाँ पे लिखेंगे मल्टीप्लाई और कितना आ जाएगा थ्री। अब सबसे पहले आप करेंगे इसमें डिवाइड, तो यहाँ पे एट लिखेंगे माइनस, यहाँ पे जब इसको फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो टू आ जाएगा डियर, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, अब देखिए अब आपको करना है सबसे पहले मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे प्लस लिखेंगे और नौतिया सत्ताईस, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब आपको सत्ताईस और आठ को आप ऐड करना है, सत्ताईस क्योंकि यहाँ पे प्लस है, सत्ताईस और आठ को जब ऐड करेंगे तो कितना होगा, सत्ताईस और आठ को ऐड करेंगे तो कितना आएगा पैंतीस, और पैंतीस में से आप माइनस करेंगे दो तो कितना आएगा डियर आपका थर्टी थ्री जो है सही आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन क्या होगा आपका, सी ऑप्शन जो है इसका राइट होगा, क्योंकि आपको बोर्ड मास के अकॉर्डिंग चलना है। किसके, बोर्ड मास, बोर्ड मास के रूल, ये डिवाइड होता है, ये मल्टीप्लाई होता है, ये प्लस होता है, ये माइनस होता है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आपको चलना होता है, बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग आपको जो है सारे आपको फंक्शंस में यूज करने हैं जो भी आपको मैथमेटिकल सिंबल्स दिए गए हैं डियर्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका है फोर्थ, नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे आप। फिर इस तरीके से इसमें दिया गया है, आप सीधा सीधा इसमें इक्वेशन देखते हैं। देखिए माइनस को क्या कहा गया है, माइनस को प्लस बोला है तो नाइन प्लस थ्री लिखेंगे डायरेक्टली। फिर आप देखिए प्लस को क्या बोला है, प्लस को मल्टीप्लाई बोला है तो वन लिखेंगे। Then अब डिवाइड को बोलता है माइनस को तो सिक्स, यहाँ माइनस सिक्स हो जाएगा, और मल्टीप्लाई को डिवाइड लिखता है तो डिवाइड यहाँ पर आ जाएगा और टू। अब इनका सोल्यूशन निकालना, देखिए किस तरीके से आप इनका आंसर देंगे।
अब इसको देखिए, सबसे पहले आपको डिवाइड करना है, तो नाइन प्लस थ्री को ऐसे लिखेंगे, अभी इनको इस तरीके से लिखना है, माइनस, यहाँ पे लिखो डिवाइड करेंगे तो तीन आ गया, ठीक है। अब इसके बाद then second thing है मल्टीप्लाई, प्लस आपका क्या करेंगे थ्री कर देंगे और माइनस के थ्री। अब सबसे पहले क्या करेंगे, इनको जोड़ेंगे, तो ये कितना हो जाएगा भाई, देखो जब इनको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व और माइनस के कितना आपका थ्री, या डायरेक्टली यहाँ से भी काट सकते हैं, तो कितना आ जाएगा नाइन जो है आपका सही आंसर होगा। तो कितना आ जाएगा, ए ऑप्शन जो है इसका राइट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपके जो शिफ्ट में पूछे जाने की संभावना है, और भी वेरिएशंस होते हैं वो हम जो है क्वेश्चनों में देखेंगे अभी। नेक्स्ट आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है वही आपका ये, यदि ए का अर्थ प्लस है और बी का अर्थ गुना है तो सी का अर्थ माइनस है, डी का अर्थ भाग है, तो निम्नलिखित व्यंजन का मान क्या होगा, आपको ये बताना है, ठीक है। बस आपको कैलकुलेशन करनी आनी चाहिए इस तरह के क्वेश्चंस में, तो आप इजी वे में इन क्वेश्चनों का आंसर दे सकते हैं। जैसे कि हम बात करें 90 है, अब 90 के बाद देखिए आपको क्या लिखा है सी, और सी किसको रिप्रेजेंट करता है, सी का अर्थ है माइनस, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस और फिर लिखेंगे 20, ठीक है। अब 20 के बाद देखो कितना है, बी है, और बी किसको रिप्रेजेंट करता है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई की जगह बी की जगह लिखेंगे मल्टीप्लाई, और यहाँ पे आया वन। अब है ए, ए, ए किसको रिप्रेजेंट करता है, प्लस को, यहाँ पे लिखेंगे भैया जो है प्लस, और प्लस कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स हो जाएगा। और डी किसको रिप्रेजेंट करता है, डी रिप्रेजेंट करता है आपको डिवाइड को, और ये किसका हो जाएगा आपका टू, ठीक है। अब इनका सॉल्यूशन करेंगे तो आप देखिए 90 माइनस के, यहाँ पे आप क्या करेंगे, सबसे पहले इसको भी मल्टीप्लाई को लेकर ट्वेंटी इन ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी, ठीक है, और प्लस। अब देखिए इन दोनों को डिवाइड करो, सबसे पहले डिवाइड कितना अट्ठारह जाएगा, यहाँ पे अट्ठारह हुआ। अब आपको देखिए इसमें इसका भी हम सॉल्यूशन कर चुके हैं, इसका भी सॉल्यूशन कर चुके हैं। अब आपको करना है इसमें ऐड, सबसे पहले करेंगे आप ऐड, तो 90 और जब इसको ऐड करते हैं तो कितना होगा 108, ठीक है, और माइनस करेंगे 20, जब 20 ऐड क-, कम करेंगे तो अब देखिए कितना इसमें माइनस होगा आपको। देखिए यदि हम बात करें तो इसमें आपका देखिए कितना होगा 8 आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ से 2 और करेंगे तो कितना होगा 88 जो है इसका सही आंसर होगा। तो देखिए ऑप्शन में 88 कौन सा में, ए ऑप्शन जो है इसका राइट हो जाएगा डी आर, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपसे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आप उसमें बोला कि गणित चिन्हों के उस सही संयोजन का चयन करें जिन्हें स्टार चिन्हों के स्थान पर, स्टार चिन्हों के स्थान पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर दिया गया समीकरण संतुलित हो जाएगा। अब आपको एक इक्वे-, ये इक्वेशन दी गई है, है ना, तो इसमें से बताना है कि कौन सी इक्वेशन इसमें संतुलित इसको करती है, ठीक है। और डिवाइड करके भाई आपका जो है कितना आना चाहिए, ट्वेल्व आना चाहिए। ये दिल्ली पुलिस में पूछा गया है एसआई के एग्जाम में, किसमें, दिल्ली पुलिस, आपके एग्जाम में भी इस तरह क्वेश्चन पूछने जाने की संभावना है, ठीक है। तो आप देखो इसको किस तरीके से सॉल्यूशन करना है। आपको जो इक्वल टू आना चाहिए कितना आना चाहिए, बारह। अब आपको ऐसा इसमें से इक्वेशन लेनी है जो कि आपकी यहाँ पे इक्वल टू बारह आए बच जाए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपको एक चीज दिया गया है, यदि हम ए ऑप्शन ले, ए ऑप्शन को ट्राई करें यहाँ पे, तो आप देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, टू थ्री फोर माइनस करो, माइनस कितना है थ्री फोर फाइव, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, प्लस, प्लस करो, कितना है आपका फोर फाइव सिक्स, ठीक है। फिर आप माइनस करेंगे, अब यहाँ प्लस एक बार हुआ, फिर आपको प्लस करना है, फिर आप प्लस करेंगे कितना है फाइव सिक्स सेवन, और फिर आप माइनस यूज करेंगे तो माइनस हो जाएगा आपका सिक्स सेवन एट, और then, then is equal to आपको लेना है ट्वेल्व। क्या आपका ट्वेल्व आता है इनका सोल्यूशन करने पर, ये आपको इसमें बताना है। देखिए क्या ये आपका इक्वेशन करने पर सोल्यूशन करते हैं तो यदि हम इनको लेस भी करें तो आप सबसे इनको लेस करने के बाद देखो क्या इसका सोल्यूशन हो सकता है। सबसे पहले हम यहाँ पे सोल्यूशन करते हैं इन दोनों का। यदि हम यहाँ पे देखें तो सात में से यदि आठ कम करते हैं तो कितना बचता है आपका नाइन, ठीक है, यहाँ पे नाइन। Then यहाँ से कैरी ले लिया था तो यहाँ पे फाइव बचाओ, फाइव में से सात जाएंगे तो कितना, फिफ्टीन में से सात लेस करेंगे तो कितना बचेगा, फिफ्टीन में से सात लेस करते हैं तो कितना बचता है भाई, यहाँ पे एट बचेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपका कितना होगा एट्टी नाइन, या आपका कुछ ये क्योंकि नंबर ज़्यादा है तो आप यहाँ से इस तरीके से नहीं दूसरे तरीके से आप जो है इसका आंसर कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको देखिए ज़्यादा वाले में से घटाना है, सबसे पहले आप क्या करो प्लस कर लो, फिर अब जो है माइनस कर लेना। देखो ये आपका प्लस हो सकता है, सॉरी ये आपका ये नंबर जो है आपका प्लस हो सकता है और ये भी प्लस हो सकता है और ये प्लस है, जो भी प्लस प्लस है सबसे पहले प्लस कर लो। देखिए यहाँ पे फोर है, यहाँ पे सिक्स है, फोर और सिक्स टेन और टेन सेवनटीन, सेवनटीन का आया आपका सात, ठीक है, कैरी बचा वन, ठीक है। Then उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए थ्री है, थ्री और यहाँ पे आपका कितना है, यहाँ पे फाइव है, एट हो गया, और एट और सिक्स कितना होगा, देखिए यहाँ पे थ्री है, थ्री के बाद फाइव है, एट है, और एट एट और आपका यहाँ पे कितना है सिक्स, फोर्टीन और फोर्टीन एक और कैरी था तो कितना हुआ फिफ्टीन, हाँ जी कैरी आया वन। अब यहाँ पे टू है, टू और फोर सिक्स, सिक्स और फाइव कितना इलेवन, और इलेवन और वन आपका कितना है ट्वेल्व, ठीक है। अब जो माइनस वाले, माइनस ये रहा और माइनस ये रहा, इनको भी माइनस, अब इनको भी अब जो है माइनस में ऐड कर लीजिए। तो आप क्या करेंगे फाइव और एट कितना थर्टीन, कितना आया थर्टीन, ठीक है थर्टीन। अब यहाँ पे देखो फाइव और एट कितना होता है थर्टीन, इनको ऐड करेंगे, और यहाँ पे देखो आपका फोर और सेवन कितना है, फोर और सेवन इलेवन, इलेवन और वन ट्वेल्व, कैरी वन और थ्री और नाइन आपके कितना है थ्री और सिक्स नाइन और एक टेन, कितना हुआ आपका इतना आया। अब क्या है देखो इनको यदि कम करते हैं क्या ट्वेल्व आता है, ट्वेल्व आपका नहीं आएगा, ट्वेल्व आपका नहीं आएगा, तो आपको कुछ और इक्वेशंस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। Then इसके बाद देखो यदि हम इसको इक्वेशन को ना करके यदि हम इस वाली इक्वेशन को लें, आपकी फोर्थ कौन सी है, आपकी फोर्थ इक्वेशन को लें, मतलब मान लीजिए आपको डी को, हम डी को अप्लाई करें तो डी से आपके चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि हमें उस तरीके देखना कि आपका माइनस करके यदि डिवाइड ले तो डिवाइड करके आपकी वैल्यू नहीं बचेगी, यदि डिवाइड भी करें तो डिवाइड के नंबर, डिवाइड करने के लिए आपको एक डिजिट ऐसी दी गई है कि डिवाइड नहीं होगा, तो आप ट्राई करो इस वाले नंबर को, ठीक है। तो यदि आप ट्राई करें तो टू थ्री फोर, ठीक है, फिर आपको लेना है प्लस, then उसके बाद आप नंबर लिखेंगे थ्री फोर फाइव, ठीक है। Then उसके बाद आपको माइनस लेना है, माइनस आएगा आपका फोर फिफ्थ फाइव सिक्स, ठीक है, ये आया। Then उसके बाद आपको प्लस करना है, प्लस करेंगे तो आपका कितना है फाइव सिक्स सेवन, then उसके बाद आपको माइनस करना है, माइनस है आपका सिक्स सेवन एट और then equal to आएगा आपका ट्वेल्व, ठीक है, ये हुआ। अब आपको क्या करना है, इस इन दोनों को ऐड करना है और प्लस आपको जितने भी प्लस वाले हैं उनको ऐड कर लो, ठीक है। आप सबसे पहले इनको ऐड करो, यहाँ पे नाइन हो जाएगा इसको, और यहाँ पे सेवन और यहाँ पे फाइव, तो फाइव आ गया माइनस। Then अब इनको जो है ये माइनस माइनस है और प्लस माइनस वालों को एक साइड लिख लो और प्लस कर दो आप, इसको भी यहाँ पे लिख लो फाइव सिक्स सेवन और माइनस कितना फोर फाइव सिक्स और माइनस के six seven eight equal to आपका कितना है भाई ट्वेल्व है, ठीक है। अब इसको और ऐड करो, यहाँ से इनको ऐड कर लीजिए, यहाँ पे कितना नाइन और सेवन सिक्सटीन कैरी वन, और यहाँ पे सिक्स और सेवन थर्टीन और एक fourteen carry one, five five ten और इलेवन, ठीक है, यहाँ पे इलेवन माइनस के। अब देखो यहाँ पे कितना है, ये कितना है फोर्टीन, ठीक है फोर्टीन, और यहाँ पे करेंगे आप जो सिक्स और एट को ऐड करेंगे तो फोर्टीन और कैरी वन, और यहाँ पे सात पाँच बारह, बारह और एक तेरह, हासिल लगा एक, और छः चार दस और एक ग्यारह, तो यहाँ पे आया। अब देखो यहाँ से जो हम कम करते हैं तो आपकी वैल्यू कितनी आती है, इक्वल टू आपका ट्वेल्व आता है, तो आपका जो है डी ऑप्शन जो है इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। इसमें देखो डिवाइड नहीं कर सकते थे, थोड़ी सी कैलकुलेशन बताने की कोशिश की गई कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन जो करना है। फर्स्ट नहीं होगा आपका डी से आंसर ही डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवन है। अब देखो यदि एक्स का अर्थ प्लस है, अब इसको अर्थ आपको दिया गया, then same जो क्वेश्चन अभी हमने किया लास्ट उसी तरीके से मल्टीप्लाई का अर्थ प्लस है, डिवाइड का अर्थ माइनस है, और प्लस का अर्थ मल्टीप्लाई है और माइनस का अर्थ डिवाइड है। तो आप बताओ परसेंट चिन्ह के स्थान पर आपका कौन सा आंसर आने वाला है। यदि हम बात करें 182 है, ठीक है 182, और माइनस का अर्थ क्या है भाई, माइनस का अर्थ है डिवाइड, माइनस का अर्थ क्या है डिवाइड है, और फिर आपको दिया 13, ठीक है, और मल्टीप्लाई का अर्थ प्लस है तो यहाँ पे 5 प्लस कर देंगे 5, और प्लस का अर्थ क्या है, प्लस का अर्थ है मल्टीप्लाई, प्लस का अर्थ क्या है आपका मल्टीप्लाई है 16, और डिवाइड का अर्थ क्या है भाई आपका, ठीक है, और डिवाइड का अर्थ है माइनस, डिवाइड का अर्थ है आपका माइनस। अब आपको इसका बस सॉल्यूशन करना है, आंसर आ जाएगा निकल के। देखिए यदि हम इसको डिवाइड सबसे पहले क्या करेंगे अपना डिवाइड, फिर करेंगे मल्टीप्लाई, फिर करेंगे प्लस और फिर करेंगे माइनस। Then यहाँ पे देखो यदि हम तेरह से इसको बात डिवाइड करें तो तेरह कम तेरह, ठीक है, कितना बचा आपका भाई, यहाँ पे बचा पाँच और पाँच और ते, तेरह चौका बावन, तेरह तीन उनतालीस, तेरह चौका बावन, चार बार चौदह बार ये पूरा पूरा कट जाएगा, ठीक है, प्लस आप फाइव रखेंगे। अब यहाँ पे इनकी मल्टीप्लाई करनी है, सोलह पंजे कितना होगा भाई, सोलह पंजे, सोलह पंजे अस्सी, ठीक है, Then यहाँ पे फिर लिखेंगे अपना माइनस कितना है, फोर्टी फोर माइनस है। अब इसको क्या करना है, आपको कम करना है। यदि हम यहाँ से फोर्टीन लें, अब आप इन इन दोनों को ऐड कर दो। सबसे पहले क्या करो, आप इनको ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन्टी फोर आपका हो जाएगा और माइनस फोर्टी फोर आपको कम करना। देखिए यहाँ से कितना फोर में से फोर गए जीरो, और यहाँ से जब फाइव में से फोर लेस करेंगे तो कितना बचेगा आपका, नाइन में से फोर लेस करेंगे तो फाइव बचेगा, तो फिफ्टी आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर जो है ए ऑप्शन जो है इसका भाई राइट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपको बस कैलकुलेशन बेस हैं, आपको बस कैलकुलेशन करनी होती है। Then अब आगे आपको फिर एक इक्वेशन दिया गया है, उसने बोला आई का अर्थ प्लस है, ठीक है, आपको फोर कितना है, चार सौ अड़तालीस है। अब देखो यहाँ पे क्या है, आई है, और आई का अर्थ क्या है, डिवाइड दिया है, डिवाइड लिख देंगे, और then eight है फिर, और फिर एल का अर्थ क्या दिया है भाई, एल का अर्थ देखो एल आपका कहाँ है, एल ये एल का अर्थ है प्लस, तो यहाँ पे प्लस कर देंगे, और then उसके बाद सेवनटीन है। अब देखो के का अर्थ क्या दिया है, के का देखिए के का अर्थ है माइनस, तो यहाँ माइनस लिख देंगे, और उसके बाद है आपका ट्वेल्व, और जे, अब देखो जे का अर्थ क्या दिया है, जे का अर्थ है भाई आपका मल्टी मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई लिख देंगे, और मल्टीप्लाई के बाद आप जे के बाद है कितना सिक्स है, और फिर आपको एल दिया है, और एल का अर्थ क्या है आपका प्लस है, और उसके बाद है आपका नाइनटीन। तो बस आपको इसका सोल्यूशन करना है। अब अब आपको इसमें जो रूल अपनाना है वो बोर्ड मास के अपनाना है कि सबसे पहले डिवाइड करेंगे। देखिए आठ पंजे चालीस और आठ छिंग अड़तालीस कितना हो गया, देखिए आठ पंजे चालीस, आठ पंजे चालीस और आठ छिंग अड़तालीस छप्पन हो गया। इसका सोल्यूशन करते हैं, यहाँ पे फिफ्टी सिक्स प्लस सेवनटीन है ना, माइनस, अब यहाँ पे देखो बारह छिंग बहत्तर कितना होता है, बारह पंजे साठ और बारह छिंग बहत्तर आपका यहाँ पे मल्टीप्लाई जाएगा और प्लस हो जाएगा आपका नाइनटीन ऐसे रहेगा, ठीक है। Then अब उसके सोल्यूशन करो, सबसे पहले क्या करो आप इसमें करना है प्लस, देखिए इन दोनों को ऐड करेंगे और इसको भी ऐड करेंगे। सबसे पहले इसको 15 और इसको 17 को ऐड कीजिए, तो यहाँ पे 13 और कैरी वन फाइव और वन सिक्स और एक सेवनटीन, ठीक है, और प्लस आप 19 और करेंगे और then minus लिखेंगे 72, ठीक है। अब इसको और ऐड कर दीजिए तो नौ और तीन बारह हासिल एक और सात और एक आठ और एक नौ, नाइन्टी टू और माइनस के सेवेंटी टू, जब इनको कम करते हैं तो कितना होगा भाई आपका आ जाएगा ट्वेंटी, कितना होगा आपका ट्वेंटी, सही आंसर कितना होगा आपका ट्वेंटी, तो ऑप्शन जो है बी आपका राइट हो जाएगा। ये दिल्ली पुलिस में पूछे गए हैं, तो ये आपके एग्जाम में आने की संभावना है, इस तरह के क्वेश्चन आपसे भी पूछने जाने की संभावना है, ठीक है। तो ये एग्जाम में आए हुए हैं दिल्ली पुलिस में, बट आपके एग्जाम में भी ये पूछे जा सकते हैं, संभावना है, तो आप इनको भी जो है प्रैक्टिस कर लेंगे। Then उसके बाद देखो आपको फिर आपको क्या दिया है, 125 है, कितना है 125 है। Then अब उसने बोला कि माइनस का अर्थ क्या है, अब देखो माइनस का, माइनस का अर्थ है डिवाइड, क्या है माइनस का अर्थ है डिवाइड, तो आप यहाँ पर लिखेंगे डिवाइड इंटू पच्चीस, ठीक है। अब then उसके बाद देखो यहाँ पे दिया है डिवाइड, और डिवाइड का अर्थ देखो क्या दिया है यहाँ पे, देखो डिवाइड का अर्थ है प्लस, डिवाइड का अर्थ क्या है आपका प्लस करेंगे, प्लस कितना, इसके बाद कितना है फोर है, और प्लस का अर्थ है भाई प्लस का अर्थ है मल्टीप्लाई, प्लस का अर्थ कितना है आपका, यहाँ पे देखो प्लस का अर्थ कितना है मल्टीप्लाई, और यहाँ पे करेंगे अपना 25, फिर 25 आ जाएगा। Then उसके बाद मल्टीप्लाई का अर्थ है माइनस, मल्टीप्लाई का अर्थ कितना है माइनस फोर हो जाएगा। और प्लस का अर्थ क्या था, प्लस का अर्थ देखेंगे, प्लस का अर्थ है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई कर देंगे इंटू टेन। अब इसका बस आपको इक्वेशन, आपको सोल्यूशन करना है बोर्ड मास रूल के अकॉर्डिंग। तो देखिए 25 को जब 25, 125 को 25 से भाग देंगे, 25 पंजे 125 प्लस कितना है, अब इसको पच्चीस सौ का 100, यहाँ पे 100 आ जाएगा क्योंकि इनकी मल्टीप्लाई लिखनी है। Then अब यहाँ पे माइनस, ये कितना हो जाएगा 40, ठीक है, बस इसका सोल्यूशन करना है। अब देखिए यहाँ पे यदि हम इनको ऐड करें तो कितना हो जाएगा भैया आपका, इसमें से डायरेक्टली आप कम कर दो या फिर 105 आप लिखो, सबसे पहले प्लस करो फिर माइनस करना। यहाँ पे 40 हो रहा है तो कितना बचा, जब 40 कम करेंगे तो कितना बचेगा भाई आपका 65 जो है इसका आंसर आपका आ जाएगा। तो 65 कहाँ पे है, 65 आपका डी में है, तो डी ऑप्शन जो है इसका राइट हो जाएगा डी है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 10। इसमें देखो आपको स्टार चिन्ह को क्रम अनुसार प्रतिस्थापित करने और दिए गए समीकरण को संतुलित करने के लिए गणितीय चिन्हों के सही संयोजन का चयन करें। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है यदि थोड़ा पेपर आपका टफ लेवल में बनता है तो इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस है, आपको पूछा जा सकता है इस तरीके से। तो आपको इस, इस कंडीशन में आपको ये देखना होता है क्या डिवाइड किया जा सकता है। तो आपको सबसे पहले यदि वैल्यू आपको देखिए यहाँ पे जो वैल्यू दी गई है वो वैल्यू को आपको देखने के लिए आपको ये देखना होता है कि आपको देखो इक्वल टू में कितनी वैल्यू आ रही है, या प्लस करने से आ सकती है या डिवाइड करने से आ सकती है। तो आपको इसमें ये वेरिएशन ढूंढना होता है। यदि हम देखें इसके अंदर देखो, यदि मैं इसकी मल्टीप्लाई कर दूं तो मल्टीप्लाई में बहुत ज़्यादा नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले एक चीज़ देखते हैं कि इसमें कहीं ना कहीं हम, हम जो करके चलेंगे वो अपना डिवाइड की तरफ लेके चलते हैं। देखिए डिवाइड एक तो स्टार्टिंग में यहाँ पे है और एक स्टार्टिंग में यहाँ है। सबसे पहले मैं जो है अपना ए को देख लेता हूँ या फिर सी को। सबसे पहले आप ए, एक काम करेंगे जो कि आप करें ए को ऑप्शन उठाते हैं। यदि हम यहाँ पे है आपका 62 और ए ऑप्शन को लेके चलते हैं सबसे पहले, ठीक है। और यहाँ पे है 626 और डिवाइड करते हैं तो डिवाइड कितना है आपका 2, ठीक है। चलिए ये ब्रैकेट है। Then उसके बाद आप यहाँ पे प्लस करेंगे, प्लस, then उसके बाद आप क्या करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई 11 और 9 की मल्टीप्लाई। Then उसके बाद स्टार है और स्टार में आपको देखो आपने डिवाइड यूज करा, प्लस यूज करा, मल्टीप्लाई यूज कर लिया। अब आना है आपका इक्वल टू, और इक्वल टू कहाँ पे आएगा, इक्वल टू आएगा आपका यहाँ पर। तो यहाँ पे आप लेंगे इक्वल टू 69। Then उसके बाद देखो आपको क्या करना है, प्लस करना है 2 कितना 240 और फिर प्लस करना है आपको कितना 103। आपको ये सारी इक्वेशंस को सोल्यूशन करके देखो क्या इसके इक्वल टू ये आ सकता है नंबर। अब यदि हम डिवाइड करें तो देखो यहाँ पे 3 होगा, यहाँ पे 1 होगा और यहाँ पे 3 आएगा, ठीक है। ये ब्रैकेट को सबसे पहले सॉल्यूशन करना है, ब्रैकेट का सॉल्यूशन हो गया। Then उसके बाद प्लस, उसके बाद इसको क्या, इसको, इसको आपको जो है सॉल्यूशन करना है ग्यारह निन्यानवे, ठीक है, इक्वल टू। अब देखो ये आपका इतनी वैल्यू है, क्या ये इसके इक्वल टू आ सकता है? देखो यहाँ पे इसको ऐड करेंगे, इन सबको ऐड कर दो। देखो 3 है, यहाँ पे 0 है और यहाँ पे आपका 9 है, तो ये कितना होगा आपका 2 हो गया।
ठीक है। Then उसके बाद देखो जीरो है, फोर है और सिक्स है, जीरो फोर सिक्स कितना हो जाएगा टेन, टेन की अब यहाँ पे देखो थर्टीन हो गया था ना, थर्टीन, थर्टीन का आपका ट्वेल्व हो गया था ना, ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू हासिल लगा एक, और यहाँ पे आपका फोर और सिक्स टेन, और टेन और एक वन इलेवन, इलेवन का वन और कैरी लगा वन, ठीक है। और यहाँ पे दो और एक तीन, तीन और एक चार, चार सौ बारह आपका इसका जो है समीशन आया, ठीक है, चार सौ बारह। अब इनको भी ऐड करो, इनको ऐड करते हैं नौ, देखिए यहाँ पे कितना है क्या, यहाँ पे देखो नौ और तीन बारह का दो कहाँ से लगा एक, और नौ इसमें जोड़ेंगे नौ और एक दस और एक ग्यारह, ठीक है, हासिल लगा एक, तीन और एक चार, चार सौ बारह इजकल टू चार सौ बारह आपका सही आ रहा है, तो ये लॉजिक आपका सही है, तो ऑप्शन ए जो है भाई आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो हमने बताया था कि आप इस तरीके से ऑप्शंस को उठाना है कि आप देखो कि इसमें डिवाइड करके भी ऑप्शन हो सकता है, और हमेशा कहीं ना कहीं जब आपको बड़े नंबर हो इक्वल टू का, इक्वल टू का नंबर देखो क्या वो ऐड करके आ सकता है या डिवाइड करके आ सकता है, ठीक है। और ज्यादा से जब आपको जो बड़ा नंबर दे रखा हो जब छोटा नंबर दो कहीं ना कहीं उसमें डिवाइड वाली कंडीशन अप्लाई होती है, ठीक है। उस चीज़ों को भी आप समझ के चलेंगे, ठीक है। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो चीज़ें आपको खुद से भी समझ में आ जाएंगी। ने, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका, यदि ए का अर्थ आप देखो कुछ उसी तरीके क्वेश्चन है इलेवन। देखिए अब आप सबसे पहले इसमें क्या करेंगे नाइन्टी लिखो और सी का अर्थ देखो, सी का अर्थ है माइनस और कितना है आपका ट्वेंटी है। Then उसके बाद बी का अर्थ क्या है, बी का अर्थ है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई करेंगे और वन लिखेंगे। Then उसके बाद ए का अर्थ है प्लस, तो प्लस करेंगे थर्टी सिक्स होगा, ठीक है। Then उसके बाद आप डी लिखेंगे, डी का अर्थ डिवाइड होगा, डी का अर्थ डिवाइड होगा टू लिखेंगे। Then इसमें आप देखो मल्टीप्लाई, सबसे पहले नाइन्टी, ठीक है, माइनस ट्वेंटी और प्लस यहाँ पे डिवाइड करेंगे, यहाँ पे कितना हो जाएगा भाई अट्ठारह, शायद ये क्वेश्चन हम कर भी चुके हैं, रिपीट तो नहीं है, देख लेते हैं। Then उसके बाद देखिए यहाँ पे इसको यदि ऐड करें तो यहाँ पे हो जाएगा आपका वही वन हंड्रेड एट और यहाँ पे माइनस के आप जब ट्वेंटी करेंगे तो कितना होगा एट्टी एट जो है इसका आंसर हो जाएगा। I think ये, ये आपका रिपीट ही क्वेश्चन है, ये आपको दोबारा से पूछ लिया गया है नेक्स्ट शिफ्ट में। लास्ट में हमने क्वेश्चन अभी सोल्यूशन भी करा था, कुछ इस तरीके से क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं डियर, ठीक है। निम्नलिखित में कौन से चिन्हों को प्रासः बदलना चाहिए ताकि तार ताकि दिया गया समीकरण सही हो जाए। अब आप बताओ इनमें से ऐसे ऑप्शन इस ये आपको जो है सिंबल बदलने हैं जो कि ये आपका फोर्टीन आ जाए, ठीक है। आपको ये देखना, अब सबसे पहले देखिए आपको जो है फोर्टीन लेके आना है, आपको फोर्टीन लेके आना है यदि हम कोई चिन्ह ऐसे चेंज करें। अब देखो यदि हम जो प्लस और मल्टीप्लाई को देखते हैं, यदि हम इसको डी ऑप्शन को उठा लेते हैं, ठीक है, डी को मैंने इसलिए उठाया क्योंकि यदि हम ऐड करते हैं और यहाँ पे चीजें और भी कुछ हो जाती हैं तो आपका फोर्टीन आ सकता है। देखो फाइव है तो फाइव माइनस फोर ऐसे लिखो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सिर्फ एक तो प्लस और मल्टी मल्टीप्लाई को चेंज करना है आपस में और इसको से, और सभी को ऐसे रहने देना है। यहाँ पे टू लिखो, then plus की जगह लिखो मल्टीप्लाई, ठीक है, और माइनस की और मल्टीप्लाई की जगह लिखिए आप प्लस, ठीक है। यहाँ पे थ्री आया, इक्वल टू रखो फोर्टीन, ठीक है। इसका बस आपको सोल्यूशन करना है। सोल्यूशन देखिए किस तरीके से होगा।
आप यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको रूल अपनाना है यहाँ पे बोडमास, तो बोडमास रूल ये कहता है कि सबसे पहले आप करो डिवाइड, ठीक है। तो फाइव माइनस डिवाइड करेंगे तो कितना होगा टू, और देन उसके बाद आपको यहाँ पे करना है मल्टीप्लाई, ठीक है, और प्लस है आपका थ्री। अब देखो यहाँ पे कितना है सात दूनी कितना, यहाँ पे आपको अब इसके बाद सबसे पहले मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, और यहाँ पे आया फोर्टीन, ठीक है, और प्लस कितना है आपका थ्री, और इजकल टू आपका फोर्टीन, क्या यहाँ से आ सकता है फोर्टीन इजकल टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे यदि मैं लेके आ जाऊं इधर तो यहाँ पे आपको प्लस करते हैं तो यहाँ पे कितना होगा भाई आपका, यहाँ पे एट होगा और माइनस क्या है फोर्टीन, तो कहीं ना कहीं इजकल टू तो फोर्टीन नहीं आएगा, तो ये इक्वेशन आपकी नहीं होगा, इस इक्वेशन से नहीं होगा। अब आपको क्या करना है, अब आप देखिए इसमें आप जो है ये वाला रूल अपना के देखो, ये रूल अपनाते हैं तो आप देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको चलिए ये बी देख लेते हैं। बी से यदि देखें तो यहाँ से तो अभी तक आपको जो है इक्वेशन नहीं समझ में आता, यहाँ से आपका ऑप्शन जो है नहीं आता है डियर, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब आप जो है इसमें सेकंड रूल अपनाएंगे, इससे तो आपकी इक्वेशन का जो आंसर नहीं आ रहा है। देन अब ए से देख लेते हैं, देखिए फाइव है, फाइव डिवाइड को जो है डिवाइड में जहाँ डिवाइड है वहाँ प्लस लिखना और जहाँ प्लस है वहाँ पे डिवाइड लिखना, तो माइनस के फोर लिखो, ठीक है, और यहाँ पे करो प्लस टू और प्लस की जगह डिवाइड कर दो सेवन, क्या ये हो सकता है? यहाँ पे ये क्वेश्चन भी आपकी नहीं होगी, पर देख लेते हैं ट्राई करके। यहाँ पे मल्टीप्लाई थर्टी और यहाँ पे कितना आपका फोर्टीन है। देखो यहाँ पे यदि हम डिवाइड की तरफ करें तो यहाँ पे आपको देखो यार डिवाइड होगा नहीं, ठीक है, इस तरीके से आपकी इक्वेशन नहीं होगी, तो ये ऑप्शन भी तो आपका नहीं होगा। देन उसके बाद देखिए आपका दूसरी, दूसरा ऑप्शन देखते हैं बी, ठीक है, बी आपका ऑप्शन देख लेते हैं, बी को ट्राई करते हैं। अब आप देखिए फाइव है और माइनस की जगह आपको मल्टीप्लाई लिखना है, फोर लिख दिए, ठीक है। देन उसके बाद डिवाइड आप ऐसे रखेंगे टू, और देन उसके बाद आपको जो है माइन आपका प्लस ऐसे ही रखेंगे सेवन, और मल्टीप्लाई की जगह लिखेंगे आप जो है माइनस के थ्री इजकल टू फोर्टीन आना चाहिए। देन देखिए अब यहाँ पे क्या करें, सबसे पहले डिवाइड करो, फाइव मल्टीप्लाई कितना है आपका यहाँ पर आ जाएगा टू और प्लस सेवन और माइनस के थ्री, और यहाँ पे आप डिवाइड मल्टीप्लाई सबसे पहले मल्टीप्लाई करना है तो कितना हो जाएगा टेन और प्लस सेवन माइनस के थ्री इजकल टू कितना आना चाहिए ट्वेल्व, इजकल टू आपका ट्वेल्व आना चाहिए। और यहाँ से देखो दस और प्लस यहाँ पे बचे चार इजकल टू कितना आएगा आपका, देखिए फोर्टीन, सॉरी फोर्टीन था ना यहाँ पे, यहाँ पे इजकल टू कितना आ रहा है भाई फोर्टीन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका फोर्टीन होगा, यहाँ पे फोर्टीन होगा और यहाँ पे देखो फोर्टीन आ रहा है, तो equal to fourteen equal to fourteen आपका आंसर आ गया। तो ऑप्शन जो है बी आपका राइट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको देखना है भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, थर्टीन के क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें देखो ए का अर्थ दिया है आपको, डायरेक्टली इस क्वेश्चन को करना है, कितना है फिफ्टी फोर है। सी का अर्थ देखो, सी का अर्थ क्या दिया है माइनस के, माइनस दिया है थर्टी फोर। देन उसके बाद आप देखेंगे ए का अर्थ क्या दिया है, ए का अर्थ है आपका प्लस, प्लस करेंगे चौबीस। देन डी का अर्थ देखेंगे, डी का अर्थ देखो, डी का अर्थ है डिवाइड, डिवाइड है आपका एट। देन उसके बाद देखो और बी का अर्थ है आपका मल्टीप्लाई टू, ठीक है। Then यहाँ पे देखो, अब सबसे पहले आपको डिवाइड की तरफ जाएंगे, 54 आप ऐसे लिखेंगे, माइनस के 34 भी लिखेंगे प्लस। अब इसको 8 को जब आप आ देंगे, आठ या चौबीस, तीन आएगा और मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई करेंगे, ये आप ऐसे लिखेंगे 34 और यहाँ पे कितना हो गया प्लस सिक्स हो गया, इसको ऐड करेंगे यहाँ पे 60 हो गया माइनस के 34 और जब इसको ऐड यहाँ पे माइनस करेंगे तो 6 आएगा और यहाँ से एक कह रहे हैं 5 में से 3 गए तो बचेगा 2, कितना आएगा आपका 26 जो है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी की तरफ जो है इसमें आप जो है आंसर लगाएंगे डियर, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि एम का अर्थ माइनस है तो यहाँ देखिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, आपको दिया है 162। Then N का अर्थ देखो, एन का अर्थ यहाँ पे क्या दिया, एन का अर्थ है डिवाइड, तो डिवाइड लिखेंगे और यहाँ पे है आपका 6। Then M का अर्थ है आपका माइनस, माइनस और ये आपको दिया है 3, कितना है आपका 729। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है थोड़ा सा। Then ओ, ओ का अर्थ है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कितना है आपका 4। Then उसके बाद है आपका पी, पी का अर्थ है प्लस, प्लस 126। आपको इसका बस सोल्यूशन करना है। देखिए ये इसका जो मीन्स है, इसका मीन्स देखेंगे। सबसे पहले आप डिवाइड करो तो यहाँ पे देखो छह दूनी बारह, दो बचा, कितना बचा छह दूनी बारह, चार बचा और छह चौक चौबीस, तो चौबीस आ गया, ठीक है, चौबीस आ गया यहाँ पे इसका डिवाइड माइनस। अब आपको इसका सोल्यूशन करना है, इसका सोल्यूशन है सात सौ उनतीस, इसको ऐसे लिखा जा सकता है कि इसकी पावर वन बाई थ्री है। अब देखो ये किसकी पावर वन बाई थ्री होती है, आपको पता होना चाहिए यदि आपको क्यूब याद है। अब मल्टीप्लाई प्लस आप लिखेंगे वन ट्वेंटी सिक्स, है ना, तो आप देखो यहाँ पे क्या करेंगे, चौबीस है, ठीक है, माइनस। अब देखो ये किसकी आपकी जो है क्यूब होती है, ये होती है आपकी नाइन की क्यूब, नाइन की क्यूब और बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे और इसके बाद लिखेंगे वन बाई थ्री। अब ये देखो इससे इससे कैंसिल हो जाती है, ठीक है, और इंटू चार, ठीक है, और प्लस आपका वन ट्वेंटी सिक्स। अब देखो इसको क्या करेंगे, बस आपको यहाँ पे चौबीस माइनस, अब नौ और आप लिखेंगे चार, कितना नौ और चार, नौ इंटू चार प्लस आपका एक सौ छब्बीस ऐसे रहेगा। अब इनकी करेंगे सबसे पहले मल्टीप्लाई, ठीक है, तो मल्टीप्लाई होगी देखो चौबीस, चौबीस माइनस नौ चौक छत्तीस, ठीक है, और प्लस एक सौ छब्बीस, ठीक है भाई, इसको और इसको ऐड कर दो, आपका यहाँ छः चार दस जीरो हासिल लगा एक, और दो दो चार और एक पाँच, और एक कितना आएगा डेढ़ सौ, और माइनस के एक सौ छब्बीस, सॉरी छब्बीस। अब इसमें से कम कर दो, कितना बचेगा भाई आपका चार बचेगा, एक कैरी, और चार में से तीन गए एक बचेगा, और यहाँ पे कितना बचा भाई आपका एक ही बचा, तो कितना आया एक सौ चौदह आपका आंसर होगा सही। कितना आना चाहिए, क्या गलत घटाया कुछ, देखो एक सौ छब्बीस आपका ऐसे ही है, यहाँ पे चौबीस, छह दूनी बारह, अच्छा यहाँ पे गलत हुआ, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका छः दूनी बारह, आठ चौक बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, यहाँ पे बचेगा आपका छः सत्ते बयालीस, यहाँ पे बयालीस आएगा क्योंकि यहाँ पे आपका देखिए छः दूनी बारह तो आप चार बचेगा और बयालीस, तो छः सत्ते बयालीस यहाँ पे आएगा भाई आपका सत्ताईस, क्या होगा यहाँ पे सत्ताईस, ये आपने थोड़ा सा जल्दबाजी में गलत हो गया, यहाँ पे आएगा आपका सत्ताईस, छः सत्ते बयालीस, यहाँ पे सत्ताईस होगा और यहाँ पर भी आपका सत्ताईस होगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका थोड़ा सा चेंज हो जाएगी तो चीज़ें आप देखो यहाँ पे क्या बनेंगी आपकी, तो यहाँ पे आ जाएगा भाई आपका सत्ताईस, ये होगा आपका सत्ताईस, इन दोनों को आप ऐड कर देंगे तो कितना होगा तेरह, तीन आया और दो और एक चार और एक पाँच और एक आया, एक सौ तिरपन माइनस के छ एक छत्तीस। तो आपको यहाँ से सोल्यूशन निकालना है, कितना बचेगा देखो तेरह में से छः गए सात, और सात आपको ऑप्शन में देखो सिर्फ इसमें दिया है एक सौ सत्रह, इसका आंसर सही होगा, पूरा निकाल लेते हैं, ठीक है। एक कैरी लिया तो यहाँ पे वन, वन बचेगा और वन, तो कितना है एक सौ सत्रह, इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा मिस्टेक हुआ यहाँ पे जल्दबाजी में, ठीक है, इसको थोड़ा सा आप जो है एडजस्ट करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया क्वेश्चन। इसके बाद देखिए आपको फिर एक क्वेश्चन दिया है फिफ्टीन, देखो यहाँ पे क्या है टेन है, टेन बी का अर्थ देखो, बी का अर्थ मल्टीप्लाई होता है, कितना है नाइनटीन, और ए का अर्थ दिया है प्लस, प्लस करेंगे, फिर आपका टेन, डी का अर्थ क्या दिया है, डी का अर्थ है आपका डिवाइड, डिवाइड करेंगे, और उसके बाद कितना है टेन है, और फिर उसके बाद आपको सी दिया है, सी का अर्थ है माइनस और माइनस सात करेंगे। अब इसका सोल्यूशन निकालना है, देखिए सबसे पहले डिवाइड करेंगे तो टेन इंटू नाइनटीन और प्लस यहाँ पे वन बचा माइनस के सात, ठीक है। अब क्या करेंगे मल्टीप्लाई, तो कितना हुआ एक सौ नब्बे प्लस वन माइनस के सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हुआ नाइन्टी वन हो गया, माइनस के सेवन करेंगे तो कितना बचेगा भाई वन एट्टी सिक्स जो है आपका क्या होगा आंसर, वन एट्टी फोर क्या होगा आपका सही आंसर इसमें हो जाएगा, वन एट्टी फोर क्या होगा इसका सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये ऑप्शन जो है इसका राइट होगा। तो कुछ इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावना है, और क्वेश्चन जो पूछे गए हैं यूपी कांस्टेबल के अंदर, दिल्ली पुलिस के अंदर, ये आपके पुलिस एग्जाम के अंदर पूछे गए कुछ क्वेश्चन थे मैथमेटिकल ऑपरेशन के अंदर। तो यहाँ से आपको I hope लगेगा कुछ आइडिया मिला होगा किस तरीके के क्वेश्चन को टैकल करना हो, किस तरीके से क्वेश्चन आने की संभावना है, ठीक है। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगी डियर, ठीक है। इसको आप जो है नोट डाउन कर लेंगे, और इस तरीके की वीडियो पाने के लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन भी प्राप्त हो सके, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।